दोस्तों, जैसे कि आज हम बात करेंगे एक बेहतर सा house plan के बारे में। दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं एक्चुअली हमने यहाँ पे 22 फीट बाई 40 फीट का house plan design किया गया है। तो प्लान के डिज़ाइन के हिसाब से यहाँ पे सारा कॉलम प्लेस किया गया है। तो दोस्तों, यहाँ पे सारा कॉलम हमने 10 इंच बाई 10 इंच का रखा है। तो चलिए हम सारा कॉलम्स का हाइट यहाँ पे हम प्रोवाइड कर देते हैं। जैसे कि दोस्तों, यहाँ पे हम कॉलम का हाइट यहाँ पे दस फीट ले रहे हैं। तो इस तरह से ये वाला कॉलम हम यहाँ पे हाइट कर देते हैं दोस्तों। जब भी दोस्तों घर का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो कॉलम कभी भी 10 इंच बाय 10 इंच या कम से कम 9 इंच बाय 9 इंच प्रोवाइड करनी चाहिए। तो इस तरह से हम सारा कॉलम्स यहाँ पे इसका हाइट प्रोवाइड कर देते हैं। देख सकते हैं दोस्तों स्क्रीन पे इस तरह से आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये वाला भी कॉलम हाइट इस तरह से हम प्रोवाइड कर देंगे। तो सारा कॉलम दोस्तों हमने यहाँ पे डिज़ाइन के हिसाब से प्लेसमेंट कर दिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हमने आउटर का वाल जो है, बाहर की दीवार जैसे दोस्तों यहाँ पे हम 10 इंच मोटाई का रखा है तो सारा वाल जैसे कि हाइट हम एक सर्टन हाइट लेते हैं। इस तरह से दोस्तों जब भी घर का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो वाल कभी भी आपको टेन इंच आउटर का रखना चाहिए मतलब बाहर की दीवार को दस इंच, ताकि ये सेफ्टी और प्रोटेक्शन प्रॉपर दे सके आपको। और दोस्तों यहाँ पे इस तरह से सारा कॉल वाल्स हम इस तरह से प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे प्लिंथ का हाइट हम यहाँ पे दो फीट है तो प्लिंथ का हाइट हम मार्क कर देते हैं। जब भी घर का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, आप घर बना रहे हैं तो प्लिंथ कम से कम दोस्तों दो से ढाई फीट प्रोवाइड करना चाहिए। उसके बाद आपको देखना चाहिए, आपके नियरेस्ट में अगर वाटर लॉगिंग हो जाता है, पानी जमा हो जाता है तो उसके, उसको देखते हुए ही वो मतलब प्लिंथ का हाइट प्रोवाइड करना चाहिए। इस तरह से दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमने प्लिंथ का हाइट प्रॉपर मार्किंग कर दिया। उसके बाद दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप एंट्री करेंगे तो आपको यहाँ पे सीट आउट वारंडा मिलेगा। एक्चुअली ये वारंडा स्टाइलिश का house plan है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों पार्टीशन वाल जैसे अंदर का जितना भी वाल है सारा हमने पाँच इंच मोटाई का रखा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जस्ट फ्रंट में आपको साइड में आपको स्टेयर मिल रहा है, सीढ़ी मिल रहा है यहाँ पे। तो इस तरह से दोस्तों ये भी वाल लेते हैं। दोस्तों हम सीढ़ी जैसे यहाँ पे आपको मिलेगा तो इसके स्टेयर के बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। उससे पहले दोस्तों यहाँ पे जैसे कि मेन डोर यहाँ पे हमने रखा है, चार फीट बाई सात फीट का डोर हमने दोस्तों मेन डोर रखा है। तो दोस्तों सात फीट के ऊपर तीन फीट का जैसे कि वाल आएगा लिंटल के ऊपर, ये वाला वाल इस कॉलम से हम ज्वाइन करा देंगे ताकि प्रॉपर डोर का ओपनिंग इस तरह आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये वाला वाल को हम इस कॉलम से ऐड करा देते हैं। उसके बाद जैसे कि दोस्तों इस डोर के थ्रू एंट्री करेंगे तो यहाँ पे आपको लिविंग एरिया मिल जाएगा जहाँ पे आप सोफा वोफा लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पार्टीशन वाल को ले लेते हैं। जैसे कि पार्टीशन वाल दोस्तों हम यहाँ पे पाँच इंच मोटाई का रखा है तो सारा वाल इस तरह से हम यहाँ पे ले लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप ताकि प्रॉपर दोस्तों आपको इसका साइज़ दिखाई पड़े। दोस्तों इसका जैसे मेजरमेंट आपको लास्ट में दोस्तों हम बताएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखें। यहाँ पे आपको लिविंग एरिया मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डोर मिल जाएगा। देख सकते हैं ये जो डोर के थ्रू आप एंट्री करेंगे तो आपको दोस्तों यहाँ पे डाइनिंग एरिया में मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों साइड में ही हमने जैसे कि डाइनिंग एरिया के जस्ट साइड में यहाँ पे किचन मिलेगा। तो इसका वाल पार्टीशन वाल इस तरह से हम यहाँ पे ले लेते हैं। जैसे पाँच इंच मोटाई की है तो यहाँ पे इसका वाल ले लेते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे किचन है, किचन का स्लैब का यहाँ पे दोस्तों ले लेते हैं, दो फीट वाइट का लेते हैं और इसका हम दोस्तों वाइट दो फीट ले लेते हैं। उसके बाद इसका हाइट जो रखेंगे दोस्तों किचन का स्लैब का, तो इसका हाइट दोस्तों हम यहाँ पे दो फीट आठ इंच प्रोवाइड कर देते हैं। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला किचन मिल जाएगा। किचन का डोर हमने दोस्तों तीन फीट बाय सात फीट का रखा है, तो सात फीट के ऊपर तीन फीट का वाल आएगा। तो लिंटल का वाल दोस्तों इस वाल से हम कनेक्ट करा देंगे ताकि प्रॉपर डोर का ओपनिंग इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये किचन है, इस डोर के थ्रू इसमें एंट्री कर पाएंगे आप। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फ्रंट में ही हमने एक बेडरूम रखा है, तो इसका वाल हम ले लेते हैं, सराउंडिंग वाल इस तरह से ले लेंगे, पार्टीशन वाल। एंड दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं साढ़े तीन फीट बाय सात फीट का आपको यहाँ पे दरवाज़ा मिल जाएगा, तो इसके थ्रू आप एंट्री कर पाएंगे। तो सात फीट के ऊपर तीन फीट का वाल आएगा, ये वाला वाल हम इस कॉलम से ज्वाइन करा देंगे ताकि प्रॉपर डोर का ओपनिंग इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये वाला बेडरूम मिल जाएगा दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे हमने कॉमन लेट बाथ रखा है, तो इसका पार्टीशन वॉल जैसे कि सराउंडिंग वॉल ले लेते हैं इस तरह से पाँच इंच मोटाई की वॉल मिलेगा दोस्तों यहाँ पे आपको। एंड इसका हमने दोस्तों डोर रखा है जैसे कि दो फीट छः इंच बाई सात फीट का डोर मिलेगा। तो हम डोर का साइज इस तरह से ले लेते हैं, सात फीट के ऊपर तीन फीट का वाल जैसे, तो ये वाला वाल को इस वाल से हम कनेक्ट करा देंगे ताकि प्रॉपर डोर का ओपनिंग इस तरह से आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हम बात करेंगे एक बेडरूम यहाँ पे मिलेगा दोस्तों। एक्चुअली थ्री बी एच के का house plan है, तो सारा पार्टीशन वॉल्स हम इस तरह से ले लेते हैं ताकि प्रॉपर जैसे दोस्तों आपको डोर मतलब बेडरूम का आपको यहाँ पे एरिया देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे भी हमने एक ओ टी एस प्रोवाइड किया है वेंटिलेशन प्रोवाइड करने के लिए, लाइटिंग वेंटिलेशन प्रॉपर। तो यहाँ पे बेडरूम मिल जाएगा दोस्तों। इसका डोर हमने रखा है साढ़े तीन फीट बाय सात फीट का डोर रखा है, तो सात फीट के ऊपर तीन फीट का जैसे वाल आएगा दोस्तों, ये वाला वाल इस कॉलम से हम कनेक्ट करा देंगे। तो दोस्तों इस तरह से देख सकते हैं ये वाला बेडरूम मिल जाएगा, यहाँ पे आपको ये वाला बेडरूम मिल जाएगा। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको एक ओ टी एस मिलेगा जिसका वेंटिलेशन प्रॉपर अब लेट बाथ बेडरूम एंड हॉल में हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक बेडरूम मिल रहा है। अगर हम इस बेडरूम का दोस्तों डोर की बात करें तो साढ़े तीन फीट बाई सात फीट का मिलेगा। तो इस तरह से यहाँ पे दोस्तों ये तीन फीट जैसे सात फीट के ऊपर तीन फीट का वाल इस कॉलम से हम कनेक्ट करा देंगे ताकि प्रॉपर डोर का ओपनिंग इस तरह को देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख से इस तरह से आप बेडरूम्स, लेट बाथ, किचन, यहाँ पे भी एक डोर है एक्चुअली, तो यहाँ पे भी हम वॉल प्रोवाइड कर देते हैं तीन फीट का ताकि प्रॉपर आपको दोस्तों यहाँ पे डोर नज़र आ जाए। तो यहाँ पे दोस्तों इस कॉलम से हम ऐड करा देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमने बेडरूम्स, किचन, लेट बाथ, स्टेयर के बारे में हम आप डिस्कस करेंगे। उससे पहले दोस्तों हम यहाँ पे जैसे कि विंडो कहाँ कहाँ पे हम प्रोवाइड करें। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट में जैसे कि लिविंग एरिया के जस्ट यहाँ पे वरांडा में एक विंडो हम यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, चार फीट बाय चार फीट का विंडो डालते हैं। आप अपने हिसाब से इसका साइज, खिड़की का साइज डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जिसके साइड में यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो एक लिविंग एरिया में ले लेते हैं एक विंडो चार फीट बाय चार फीट का। यहाँ पे विंडो का ओपनिंग इस तरह से हम यहाँ पे ले लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक किचन है, तो किचन का भी हम विंडो ले लेते हैं इस तरह से। किचन विंडो का ओपनिंग यहाँ पे इस तरह से हम प्रोवाइड कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जिसकी बेडरूम है तो इस बेडरूम के लिए भी हम प्रोवाइड कर देते हैं, जैसे कि देख सकते हैं आप स्क्रीन पे। एंड दोस्तों यहाँ पे एक्चुअली दो साइड से क्लोज है, बैक साइड एंड ये आपको राइट साइड क्लोज रहेगा। तो ये पूरा आपको यहाँ पे विंडो यहाँ पे विंडो एक्चुअली नहीं प्रोवाइड करनी है, ओके, ये क्लोज रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं इस तरह से दो साइड आपको फ्रंट एंड बैक मतलब लेफ्ट साइड विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जैसे कि ओटीएस है तो इसका जैसे कि लेट बाथ का यहाँ पे वेंटिलेशन ओपनिंग यहाँ पे डाल देते हैं ताकि प्रॉपर इस ओटीएस से वेंटिलेशन हो जाए। उसके बाद दोस्तों इस हॉल की तरफ भी एक वेंटिलेशन डाल देते हैं, ओपनिंग ले लेते हैं ताकि इसका हॉल का मतलब आपको डाइनिंग एरिया का वेंटिलेशन प्रॉपर हो जाए। तो यहाँ पे एक ओपनिंग ले लेते हैं। एंड दोस्तों बेडरूम है, एक बेडरूम है, तो इस बेडरूम का लाइटिंग प्रॉपर पाने के लिए दोस्तों इससे यहाँ पे एक विंडो का ओपनिंग यहाँ पे एक विंडो का ओपनिंग यहाँ पे हम प्रोवाइड कर देते हैं ताकि प्रॉपर इसका लाइटिंग एंड वेंटिलेशन प्रॉपर हो सके। दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल जाए। एंड दोस्तों यहाँ पे जो एक बेडरूम है तो इसका हम लिविंग एरिया की तरफ एक विंडो डाल देते हैं क्योंकि ये इधर से लाइटिंग हो जाएगा इसका, ठीक है। एंड सर चलो दोस्तों इसका स्टीयर के बारे में हम बात बात करेंगे कि स्टीयर यहाँ पे जैसे कि जीना रखा है हमने, तो इसका फिक्सिंग करके दोस्तों दिखाते हैं आपको किस तरह से इसका फिक्सिंग होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे यहाँ पे स्टीयर हमने फिक्सिंग कर दिया है। तीन फीट वाइट का मिलेगा आपको, छः पॉइंट छः इंच का राइजर मिलेगा, दस इंच का ट्रेड मिलेगा। तो दोस्तों इस तरह से देख सकते हैं आप जीना की मदद से छत के ऊपर आ सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अगर दोस्तों नीचे में चाहे तो एक छोटा सा डब्ल्यू सी यहाँ पे लगा सकते हैं क्योंकि आपके पास स्पेस है, एक टॉयलेट छोटा सा यहाँ पे बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सारा हमने फर्नीचर सेटअप कर दिया पूरा, बेड बेड का एंड सोफ़ा लगा, डाइनिंग का पूरा हमने फर्नीचर यहाँ पे सेटअप कर दिया। तो चलिए दोस्तों इसका मेजरमेंट के बारे में आपको बताते हैं कि इसका मेजरमेंट 22 बाई जो 40 का हाउस प्लान है तो इसका मेजरमेंट आपको क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप 22 फीट यहाँ पे मिलेगा आपको, 22 फीट बाई 40 फीट का यह हाउस प्लान है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक वारंडा यहाँ पे मिलेगा, सीट आउट जैसे कहेंगे इसे हम। तो आपको ये 11 फीट 3 इंच बाई 6 फीट 10 इंच का स्पेस मिल रहा है। यहाँ पे आप चेयर लगा के बैठ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों स्टेयर वाला पोर्शन की बात करें तो 9 फीट 1 इंच बाई आपको 6 फीट का मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको काफ़ी स्पेस मिल रहा है अगर हम स्टेयर की बात करें तो। जस्ट आगे दोस्तों यहाँ पे अगर आगे आगे आते हैं तो यहाँ पे आपको लिविंग एरिया मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे 10 फीट साढ़े पाँच इंच मिलेगा बाई आपको मिल जाएगा यहाँ पे 11 फीट का। यहाँ पे एक्चुअली 11 फीट नहीं है दोस्तों, आपको 10 फीट साढ़े पाँच इंच बाई आपको मिलेगा यहाँ पे 10 फीट 7 इंच का स्पेस मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों इस बेडरूम की अगर बात करें तो 9 फीट साढ़े पाँच इंच, उसके बाद बाई आपको मिल जाएगा 10 फीट का मिल जाएगा, 10 फीट 7 इंच का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जैसे कि हमने हॉल लिविंग मतलब डाइनिंग एरिया की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे मिलेगा आपको 9 फीट 6 इंच बाई आपको मिल रहा है 8 फीट 6 इंच का स्पेस मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों किचन की अगर बात करें तो 5 फीट बाई आपको मिल जाएगा या 8 फीट 6 इंच का मिल जाएगा यहाँ पे। एक्चुअली ये 8 फीट 6 इंच है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको 8 फीट 6 इंच यहाँ पे इस पॉइंट से ऐड करा देंगे तो ये आपको मिल जाएगा 8 फीट 6 इंच का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लेट बात की बात करें तो आपको यहाँ पे 4 फीट बाई आपको मिल जाएगा 6 फीट 1 इंच का। ओटीएस की बात करें दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाएगा दो चार फीट बाई दो फीट का ओटीएस मिल जाएगा। एंड इस बेडरूम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दोस्तों 10 फीट साढ़े पाँच इंच बाई आपको मिल जाएगा, यहाँ पे 12 फीट का मिल जाएगा ये वाला। उसके बाद दोस्तों इस बेडरूम की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पे मिल रहा है 9 फीट साढ़े पाँच इंच बाई बारह फीट का ये आपको बारह फीट का बेडरूम मिल जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम ऑल ओवर इस house plan के बारे में बात करें तो दोस्तों इस घर का कंस्ट्रक्शन करना चाहेंगे तो आपको इसमें 10 से 12 लाख पड़ सकता है। I hope दोस्तों वीडियो आज का बहुत अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों आप तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके आभारी बना दीजिए। Thank you for watching this video.